जो मैंने शॉर्ट वीडियो डाली है उसका मैं अब थोड़ा डिस्क्रिप्टिव जो है वे में चीज़ें बताता हूँ आपको। काइंड्स ऑफ सन देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है और आप इस चीज़ को विजुलाइज करिएगा, देखिएगा। टाइप्स ऑफ सन में आपने देखा यहाँ पे कि जो है ये काइंड्स ऑफ सन लिखा हुआ है, ठीक। इसमें लिखा है प्राचीन काल से ही भारतीय जो परिवार में पुत्र का स्थान विशिष्ट रहा है। जैसा कि अगर हम प्राचीन काल में देखें जो पुत्र है उसका एक अलग ही महत्व रहा है और किस प्रकार से पुरुष सत्तात्मक समाज में एक प्राचीन काल से ही पुत्र का एक बहुत बड़ा एक इम्पोर्टेंस चला आ रहा है। वो क्या है, कह रहा है कि देखिए परिवार शब्द के निर्माण के लिए पुत्र रत्न की प्राप्ति, पुत्र एक प्रकार से रत्न माना गया है, आवश्यक मानी गई है। मानव अपने प्राप्त जीवन के ऋण से मुक्ति के लिए पुत्र प्राप्त करता है, इसीलिए पुत्र को वंशकर कहा गया है। अब जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए वंशकर क्या है, तो वंशकर कुछ नहीं है, वंशकर क्या मतलब होता है पुत्र बेसिकली, है ना। बृहस्पति धर्म के अनुसार जो मनुष्य को पुण्य मतलब जो है पुण्य नरक से तारे, मतलब जो बेसिकली जो बेसिकली मनुष्य है जो नरक में है उसको तारे और मोक्ष की प्राप्ति, समझ रहे हैं आप, मोक्ष की प्राप्ति कराए वह पुत्र है। महाभारत में कहा गया है कि पारिवारिक आनंद के लिए पुत्र की उत्पत्ति एक अत्याज्य अंग है, जिसको त्यागा ना जाए ऐसा एक अंग है, समझ लीजिए। आदि पर्व में उल्लिखित है कि चंदन के लकड़ी की खुशबू व शीतलता तथा पत्नी के कोमल स्पर्श एवं जल की ठंडक भी वह सुकून जो है और आनंद नहीं दे सकती जो गोद में पड़ा हुआ पुत्र देता है। समाज पुरातन काल से आर्थिक तंगी से जूझ रहा था और पूंजी व रोजगार के अभाव का अभाव था और तंगी थी बेसिकली मनुष्य को, तो मानव बल के रूप में पुत्र की अधिक आवश्यकता थी। विदेशी आक्रमण भी उस समय हो रहे थे, तो अतः इसलिए क्या हुआ कि जो उनकी जनसंख्या की वृद्धि परिस्थिति वंश और वांछनीय थी, फलतः पुत्र की भी इस आवश्यकता ने समाज को वर्णित कई प्रकार के पुत्रों को उचित स्थान प्रदान करता है। ठीक है, वो क्या है, पहला लिखा हुआ है देवल के अनुसार पुत्र तेरह प्रकार के होते, ठीक है, जिन्हें अलग-अलग कोटियों में विभक्त किया गया है। ये वाला देखिए, ये वो पुत्र होते थे जिन्हें दंपति विभिन्न रीतियों द्वारा किसी दूसरे परिवार, है ना, लाए बच्चे स्वीकार करते थे। जैसे एक होता है लब्ध, एक होता है कृत्रिम, एक होता है क्रीत, एक होता है स्वयं दत्त, स्वयं दत्त और एक होता है अपविद्ध। ठीक इसी कोटि में आते हैं। मतलब ये वे पुत्र आते हैं जिन्हें दंपति विभिन्न रीतियों द्वारा किसी दूसरे परिवार से लाए गए बच्चे को स्वीकार करते हैं। मतलब उनके अगर सेल्फ की औलाद नहीं है तो वो दूसरे परिवार से बच्चे ले लेते थे। एक तो कृत्रिम रूप से एक लब्ध होता था, एक क्रीत होता था, एक एक स्वयं दत्त और एक अपविद्ध होता था। और इस कोटि के जो बच्चे होते थे बालक, वो सब इसी क्रम में आते थे। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे क्रम में हम नेक्स्ट देखेंगे। अगला पॉइंट यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि बी वाला, माता पिता अथवा माता या पिता से संबंधित पुत्र वास्तविक माने जाते थे, जिनको औरस कहा जाता था, या इनको दौहित्र के साथ साथ पुनर्भव भी कहते थे और शहोड़ भी कहीं कहीं इसी श्रेणी में आते थे। तो याद रखिएगा, वे पुत्र जो माता पिता से जन्म ले रहे थे उनको बेसिकली या तो औरस कहते थे या दौहित्र कहते थे या साथ ही साथ पुनर्भव या सहोड़ के नाम से भी जानते थे। और सी टाइप के जो बच्चे हैं, पुत्र हैं, जिनकी जो बेसिकली अगर हम बात करें वे पुत्र जिनकी महत्ता वास्तविक से कम मानी जा, मानी गई है, जैसे गूढ़ज है, कानीन पुत्र है, इसी में आते हैं। वास्तविकता से इनकी मतलब महत्ता कम है थोड़ा। जैसे देवल के अतिरिक्त बौद्ध साहित्य और महाभारत में भी पुत्र के प्रकारों का वर्णन किया गया है, जिन, जिनके विभाजन का आधार रक्त का संबंध रखा गया है। वे पुत्र <clears throat> जिनका जो है, ये कह रहे हैं कि जिनका संबंध किसी ना किसी प्रकार से माता अथवा पिता के रक्त से हो, उन्हें रक्त संबंधित पुत्र कहा जाता था। परंतु वे पुत्र जिनका संबंध जो है माता पिता या रक्त से नहीं था, वे उनके द्वारा स्वीकारे गए पुत्र या अपनाए गए पुत्र की श्रेणी में रखा गया था। औरस देखिए, इसके इस क्रम में एक औरस आता है। औरस का मतलब है कि औरस जो है, औरस याद रखिएगा, औरस यह पुत्र वर्णित सभी पुत्रों में श्रेष्ठ माना जाता था। अब आप याद रखिएगा जो पहला नंबर है वो है आपका औरस, और औरस जितने भी पुत्र होते हैं उनमें सबसे श्रेष्ठ और टॉप पोजीशन रखता है औरस। औरस आता कैसे है, देखो यहाँ यही देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि यही पिता की संपत्ति का उत्तराधिकारी होता था। मनु का कथन है कि विधिपूर्वक विवाहित समान जाति वाली स्त्री से पुरुष स्वयं जिस पुत्र को उत्पन्न करता था वही औरस पुत्र कहलाता था। औरस वास्तविक पुत्र था जिसके होने पर अन्य पुत्रों की महत्ता कम हो जाती थी, जिसकी पुष्टि बृहस्पति ने की है। तो याद रखिएगा औरस के बाद हम लोग आएंगे दौहित्र। अब हम देखेंगे नंबर टू पे दौहित्र, और दौहित्र में क्या लिखा है जरा देखते हैं। दौहित्र में लिखा है कि दौहित्र यानी दुहिता पुत्री, दौहित्र बना ही दुहिता से। दुहिता जो है वर्ड, दुहिता ये आता है पुत्री के लिए। और साथ में एक वर्ड होता है आपका जिसको हम लोग बोलते हैं तनया। तनया भी पुत्री के लिए आता है, तनय पुत्र के लिए आता है। और एक वर्ड होता है अजा, अजा भी पुत्री के लिए आता है। तो याद रखिएगा, यहाँ पर अगर हम बात करें दौहित्र यानी दुहिता, पुत्री से उत्पन्न जो पुत्र होता है उसको दौहित्र कहते हैं। यानी जब नाना अपने वास्तविक पुत्र के अभाव में नाती और पुत्री की, के बेटे को अपना पुत्र स्वीकार कर ले तो उस पुत्र को दौहित्र कहा जाता था। पुत्रों की श्रेणी में इसका स्थान दूसरा है, जिसकी चर्चा मनु ने याज्ञवल्क्य के याज्ञवल्क्य ने मतलब याज्ञवल्क्य ने दौहित्र के रूप में की है। और हम लोग अब आगे बढ़ेंगे तो इस क्रम में हम नेक्स्ट देखेंगे कि आ, की है। और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि औरस के समान ही माना गया है। महाभारत और ऋग्वेद में औरस पुत्र के अभाव में यही उसका वास्तविक स्थान लेता था और उसकी पूर्ति करने वाला पूरक पुत्र माना गया है। ठीक है, अब हम लोग नंबर तीन पे लेंगे जिसको हम लोग कहेंगे क्षेत्रज। क्षेत्रज में देखिए लिखा है क्षेत्रज यानी स्त्री से जन्मा हुआ पुत्र, यानी क्षेत्रज स्त्री से, यानी देखिए क्षेत्रज का मतलब है कि यानी <clears throat> स्त्री से जन्मा हुआ पुत्र। इसी प्रकार के पुत्र में माँ का कार्य विशेष होता है। पुत्र पर अधिकार भी माता का होता है। इसे नियोग द्वारा उत्पन्न पुत्र भी कहते हैं। नियोग एक प्रथा है बेसिकली। देखिए महाकाव्य एवं बौद्ध साहित्यों में नियोग प्रथा का वर्णन है, परंतु बाद में इसका विरोध हुआ। गौतम जो ऋषि हैं बेसिकली स्त्री जीवन में संरक्षण और वंश परंपरा कायम रखने के लिए इस प्रथा को सहमति दी गई थी, है ना। स्मृतियों ने यह कहा है कि पति के मरने के बाद इस प्रथा के लिए पुरोहित उपयुक्त व्यक्ति नियुक्त करे जो उनके स्वजन स्वजन हो, है ना। और प्रथमतः पति के छोटे भाई अर्थात देवर को चुनना चाहिए। यदि उसका अभाव हो तो उसको गोत्र के किसी व्यक्ति या उसके भी मतलब मतलब उसका भी अभाव हो तो ब्राह्मण को, है ना, ब्राह्मण को। महाभारत के कई पात्र इस प्रथा द्वारा उत्पन्न एवं समाज एवं स्वीकृत उत्तराधिकारी थे। पांडु और अर्जुन उसी से जो है देखने को मिलते हैं। अगर बात करें कानीन की तो कानीन ब्याही लड़की यदि पुत्र को जन्म देती थी तो वह कानीन कहलाता था। जैसे महाभारत का कर्ण औरस पुत्र के अभाव में इसका अधिकार अपने पिता की संपत्ति पर होता था, अन्यथा अपनी जीविका भर ही संपत्ति प्राप्त करता था। वैदिक ग्रंथों में भी इसका वर्णन मिलता है। वाजसनेयी संहिता इस इस पुत्र को पुत्रिका पुत्र भी संबोधित करके कहा है। गूढ़ोत्पन्न, गूढ़ोत्पन्न मतलब गूढ़ से, गूढ़ज, गूढ़ोत्पन्न से बना है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट देखेंगे इसमें। तो नेक्स्ट अगर देखें, गूढ़ यानी तटस्थ, ठीक है, अर्थात जिस बच्चे का जन्म कुछ रहस्य हो गूढ़ज कहा जाता है। यदि कोई औरत विवाहो विवाहोपरांत पति के अतिरिक्त अन्य पुरुष से संबंध रखती है और उसके बच्चे को जन्म देती है तो बच्चा गूढ़ोत्पन्न होता है। और धर्मशास्त्रों में वर्णित है कि पिता का कोई औरस पुत्र न हो तो उसे अपना वास्तविक पुत्र माना या वास्तविक पुत्र मान कर उत्तराधिकारी बना लिया जा सकता था, परंतु औरस की उत्पत्ति या उपस्थिति में वह मात्र जीविका हेतु धन प्राप्त कर सकता है। सहोड़ देखिए क्या है, सहोड़ जो है यदि कोई लड़की किसी के किसी से प्रेम करती है और गर्भवती हो जाती है तो गर्भावस्था के दौरान ही उसका विवाह उसी पुरुष है ना से संपन्न कराया जाता था। अक्षत योनि की कन्याओं का ही विवाह संस्कार हो, होना माना जाता था। ऐसी स्थिति में यदि ज्ञात हो कि लड़की गर्भिणी है तो विवाह संपन्न होंगे पर संस्कार किया जाता था, विवाह होने पर ही, संपन्न होने पर ही संस्कार किया जाता था, वह संपादित नहीं होगा, जिसके कारण औरस से इसे हेय माना जाता था। औरस से थोड़ा हेय था वो। दत्तक, दत्तक मतलब दत्त किया हुआ पुत्र था, यानी वह पुत्र जिसकी माता पिता ने किसी से लिया हो, दूसरे से स्वेच्छा से दिया गया हो और स्वेच्छा से वो दे भी रहा हो। तो इस पुत्र का प्रचलन पुरातन और अद्यतन तक जारी रहा। ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में भी ये कहा गया है, विश्वामित्र द्वारा शुनःशेप को दूसरे का पुत्र था अपनाने का उल्लेख मिलता है। शुनःशेप मध्यकाल में यह खूब प्रचलित थी प्रथा और सपिड, सापिड और सजातीय पुत्र दत्तक पुत्र स्वीकार किए जाते थे। कृत्रिम पुत्र जब दूसरे के बच्चे को अपना पुत्र बिना किसी विधि विधान के स्वीकार कर लिया जाए तो तो बेसिकली क्या होता था, याद रखिएगा, तो वह पुत्र कृत्रिम श्रेणी में आता था। इस तरह के अपनाए गए पुत्र संबंध वास्तविक परिवार से भी रहता था और सजाती होने के होने की कोई बाध्यता का प्रमाण नहीं होता है। क्रीत जब किसी पुत्र जब किसी के पुत्र को तय राशि देकर खरीदा जाए तो उसे पुत्र स्वीकार किया जाए तो उसे क्रीत पुत्र कहते हैं। ऐतरेय ब्राह्मण में क्रीत पुत्र का विवरण है। स्वयं दत्त जब कोई लड़का परिस्थितियों के आगे विवश होकर स्वयं को किसी को बेच देता है और खरीद कर उसे पुत्रवत स्वीकार कर लिया जाए तो वो स्वयं दत्त कहलाता था। अपविद्ध मतलब किसी कारण माता पिता अपने पुत्र को घर से भगा देते थे और बालक स्वयं को मतलब बालक को कोई अपना लेता था तो वो अपविद्ध कहलाता था। लब्ध क्या था? लब्ध यानी प्राप्त हुआ, है ना। लब्ध का मतलब प्राप्त होना। जब किसी को यदि किसी यदि कहीं यदि किसी को यदि कहीं किसी के द्वारा अवैध संतान फेंका हुआ प्राप्त होता था तो वो लब्ध कहलाता था। जीवक को भी उसके माता पिता ने कूड़े में फेंक दिया था। पुनर्भव पुनर्भव गर्भिण स्त्री यदि विधवा हो जाती थी अथवा उसका पति उसे छोड़कर दूसरा विवाह कर लेता था, तब उस अवस्था में स्त्री स्त्री का भी कहीं कहीं और विवाह हो जाता था एवं वह पुत्र को जन्म देती थी। इस प्रकार के पुत्र को पुनर्भव कहा जाता था। इस प्रकार प्राचीन महाभारत भारत में प्रचलित पुत्रों के कई प्रकार धार्मिक और सामाजिक मान्यताएं प्राप्त थीं। I hope यह आपको वीडियो समझ में आया होगा। थैंक्स.